बीच में चल रहे खराब दौर के बाद एक बार फिर से बॉलीवुड का सिक्का चल निकला है और पठान, टाइगर थ्री जैसी फ़िल्में हिट हो रही हैं। वहीं एक और फ़िल्म जो आने वाली है जिसका जोरों शोरों से नाम चल रहा है, ये फ़िल्म है Fire of Love RED. इस फ़िल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं मशहूर डायरेक्टर Ashok Tyagi, जिनके नाम पहले से ही कई लाजवाब मूवीज़ को डायरेक्ट करने का एक्सपीरियंस रहा है और ये भी मूवी कुछ अलग ही अंदाज में लोगों का मनोरंजन करने आ रही है। बता दें कि 1985 में फ़िल्म सुखिया का निर्देशन कर Ashok Tyagi सुर्खियों में छा गए। इसके बाद उन्होंने Andher Gardi, return of jewel thief, Bharat Bhagya Vidhata जैसी सफलतम फ़िल्मों का निर्देशन कर बॉलीवुड में अपनी एक अलग पहचान बनाई। इन दिनों वे film fire of the love red को लेकर चर्चा में है। Ashok Tyagi के लेखन व निर्देशन में बनी film fire of love red में कृष्णा अभिषेक, पायल घोष, अरुण बख्शी, भरत दाभोलकर, कमलेश सावंत जैसे कलाकार हैं। अपनी आने वाली फ़िल्म के प्रमोशन के लिए Ashok Tyagi ने नोएडा स्थित मारवा स्टूडियो में मीडिया से बातचीत की। तो आइए जानते हैं Ashok Tyagi ने क्या कुछ कहा फ़िल्म के बारे में।
आ, मैं बता दूँ आपको कि नाइनटीन एटी फाइव में मेरी पहली फिल्म सुर्खियाँ रिलीज़ हुई थी और उसके बाद में लगातार Andher Gardi, return of jewel thief, Bharat Bhagya Vidhata, it's rocking, Dard disco, Riyasat, why killed Gandhi, ये सारी फिल्में रिलीज़ हो चुकी हैं। इनके अलावा दो बड़ी डॉक्यू ड्रामाज हैं, एक ओशो के ऊपर मेरा सपना मेरा भारत और एक फिल्म उद्योग में एक स्ट्राइक हुई थी 1986 में, उस पर एक मैंने डॉक्यू ड्रामा बनाया था। ऐसे करके 10 फिल्में मेरी अब तक दर्शकों के सामने आ चुकी हैं और मेरी ग्यारहवीं film fire of love red ये अगले हफ्ते 24 नवंबर को दर्शकों के मनोरंजन के लिए आ रही है और ये दर्शकों की एक अपनी फिल्म है और दर्शकों को जिस प्रकार के मनोरंजन की अपेक्षा है आज के नवयुवक दर्शक को, आज की नवयुवा पीढ़ी को, डिजिटल खिलौनों से खेलती हुई नवयुवा पीढ़ी को जिस प्रकार के एक सिनेमा की ज़रूरत है मनोरंजन के स्तर पर, वो फिल्म हम लेके आ रहे हैं 24 नवंबर 2023 को, Fire of Love RED. तब टाइगर थ्री का तीसरा हफ्ता चल रहा होगा और हमारी फिल्म रिलीज़ होने के एक हफ्ते के बाद एनिमल आ रही है रणबीर कपूर जी की और सैम बहादुर आ रही है विक्की जी की, और इन सब फिल्मों को जो हमसे पहले से चल रही हैं और जो हमारे बाद में आने वाली हैं, उन सबको मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं।
तो जैसे आपने बताया कि इतनी बड़ी बड़ी मूवीज़ आ रही हैं और ऑलरेडी टाइगर थ्री जो है वो आपके कंपटीशन में होगी। तो किस तरीके से आपने पूरी प्लानिंग की है इन सबको कम्पीट करने की? क्या आपकी स्टोरी में उतनी जान है जो इनको पछाड़ कर आपकी मूवी को टॉप पर लेके जा पाए?
सर, मेरी पिक्चर में ना मैं बहुत ही विनम्रता, जितनी विनम्रता जितनी विनम्रता का इमेजिन किया जा सकता है जब से सृष्टि का प्रारंभ हुआ और जब तक सृष्टि का अंत होगा, उसकी जितनी क्वांटिटी है उससे भी सौ गुनी विनम्रता के साथ मैं ये ऑन कैमरा बोलना चाहता हूँ कि अगर मेरी फिल्म को एक हफ्ता ओपन मिल गया तो उसके बाद उसके सामने किसी का भी खड़ा रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि इतनी उसमें लोकप्रियता, उसमें लोकप्रिय होने के इतने गुण हैं और मेरी उसमें चालीस साल की तपस्या है और मैंने पूर्णतः ये फिल्म दर्शकों और उनके मनोरंजन को मस्तिष्क में रख के बनाई है। वो मैंने अपनी कोई क्रिएटिव अर्ज को फुलफिल करने के लिए, अपने को कोई अपने नाम को कोई बड़ापन देने के लिए, आ, कुछ भी हासिल करने के उद्देश्य से मैंने ये फिल्म नहीं बनाई। मैंने ये फिल्म पूर्णतः दर्शकों का मनोरंजन करने के लिए बनाई है और मैं फिल्म देख चुका हूँ और मेरा पिक्चर को देख देख के मेरा मन नहीं भरता। इतनी आनंददायक, इतनी मनोरंजक फिल्म। मैं तो डायरेक्टर बाद में हूँ, दर्शक पहले हूँ। मैं बचपन से फिल्में देख रहा हूँ, चलती का नाम गाड़ी, मधुमती के टाइम से आज तक। और मैं बार बार लोगों को बोल रहा हूँ, यार मैंने इतनी फिल्में देखी हैं, मैंने आराधना पिक्चर मेरी आंखों के सामने रिलीज़ हुई है, राजेश खन्ना सुपरस्टार बना, जंजीर पिक्चर मेरी आंखों के सामने रिलीज़ हुई और उसमें अमिताभ बच्चन सुपरस्टार बना एक फ्लॉप एक्टर से। एक मेरे सामने डर पिक्चर रिलीज़ हुई है जिसके अंदर शाहरुख खान जो है वो सुपरस्टार बना एक विलन के रोल में। ये सब घटनाएं मेरी आंखों के सामने घटित हुई हैं। एक कुछ वैसी ही घटना रेड के साथ घटित होने जा रही है कृष्णा अभिषेक के लिए। He is going to transform into a superstar with this picture, not because the picture is directed by me, but because the screenplay, the the film is so so beautiful, so deadly, it keeps you gripped. उसकी सिनेमेटोग्राफी, उसका विजुअल डिज़ाइन, उसका साउंड डिज़ाइन, उसका बैकग्राउंड म्यूजिक, उसके dialogue, everything is so superlative. जिस तरीके से कोई भी व्यक्ति जब कहता है कि मुझे इनकी सेवा करनी है, तो उसी तरीके से दर्शकों की जो सेवा करने के लिए मेरे निर्देशन में जो सारी टीम ने मेहनत की है, वो अतुलनीय है। उसको देखकर दर्शक गदगद हो जाएँगे, उनको बहुत मनोरंजन मिलने वाला है। और कृष्णा अभिषेक का जो अभिनय है, वो उसको राजेश खन्ना, अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान के लेवल का सुपरस्टार बना देगा। एक्चुअली जो कैरेक्टराइजेशन है, वो उस तरीके का है कि ये रोल इन्हीं प्रकार के किसी अभिनेता द्वारा ही प्ले किया जा सकता था। उसने बहुत सक्सेसफुली प्ले किया। उसका परिणाम ये निकल के आने वाला है कि he is going to turn into a superstar overnight. Friday को पिक्चर रिलीज हो रही है 24 तारीख को 26 नवंबर तक कृष्णा अभिषेक अगला सुपरस्टार डिक्लेयर हो चुका होगा।
सर जैसे आपने कृष्णा अभिषेक का ज़िक्र किया हम लोग उनको प्रमोशन में काफ़ी कम देख रहे हैं, उसका कोई रीज़न आप बताना चाहेंगे?
उसका मैं रीज़न ये बताना चाहूँगा कि सर आप तो बच्चे हो, आप अभी पैदा हुए, लेकिन मैंने आराधना का कोई प्रमोशन नहीं देखा, मैंने जंजीर का कोई प्रमोशन नहीं देखा, मैंने डर का कोई प्रमोशन नहीं देखा। ये हम बाद में जाएँगे प्रमोशन के ऊपर, ये किसने चालू किया, क्या है। एक्चुअली मुझे ये पता नहीं क्यों मैं फिल्म इंस्टीट्यूट से निकल के आया हूँ, लेकिन उस सब बात की मुझे ऐसा अंदर से एज ए क्रिएटिव आर्टिस्ट मुझे ऐसा महसूस हुआ कि फिल्म के अंदर एक कुछ क्वालिटी होती है। आज से नहीं, दोस्ती पिक्चर होए, पारसमनी पिक्चर होए, उसका किसी ने ट्रेलर नहीं देखा, प्रमोशन नहीं, पर उसके प्रति दर्शक आकर्षित होता है। कोई फिल्म के अंदर ना कोई मिस्टीरियस क्वालिटी होती है और वो मैं सोचता हूँ कि उसको कितनी सिंसियरिटी के साथ में और दर्शकों को सबसे बड़ा जो आ, सिनेमा का जो सबसे बड़ा लिमिटेशन है वो ये है कि उसका जो असली बॉस है वो शूटिंग पे कभी मौजूद नहीं रहता। मुझे शूटिंग पे फाइनेंसर मौजूद रहेगा, प्रोड्यूसर मौजूद रहेगा, सुपरस्टार मौजूद रहेगा और निर्देशक जो है वो इनकी ही सेवा में लगा रहता है निरंतर पिक्चर बनाते हुए। लेकिन पिक्चर का जो असली बॉस है वो दर्शक है। तो अगर कोई भी फिल्म इस तरह से बनाई जाएगी कि जब उसकी शूटिंग चले तो निर्देशक 24 घंटे इस बात का ध्यान रखे कि ये जो शूटिंग चल रही है ये दर्शकों के लिए चल रही है, तो दर्शकों को कैसा लगेगा। अगर वो हमेशा उनका ख्याल रखेगा तो निश्चित ही ऐसी प्रोडक्ट निकल के आएगी। और चूँकि उस प्रोडक्ट में से दर्शकों के प्रति प्रेम है, वो डिजिटली एनकोड हो चुका है, वो जैसे डिजिटल एरेना में जाएगा, वो ऑडियंस को ना अट्रैक्ट करना चालू करेगा, ऑडियंस को कुछ अपनापन लगेगा। जैसा कि Fire of Love RED के साथ मैं देख रहा हूँ कि दर्शकों को कुछ अपनापन लग रहा है और वो हम कुछ करते हैं सोशल मीडिया पे और लोग अपने आप लग जाते हैं, उसको अपने ग्रुप्स में चला रहे हैं, कहाँ कोई कहाँ कहाँ कर रहा है, वहाँ किस किस का मैं धन्यवाद करूँ।
सर किस किस प्लेटफॉर्म पर रिलीज की जा रही है?
सर ये थिएट्रिकली आ रही है, पीवीआर, आइनॉक्स, सिनेपोलिस, ये तो इसके मल्टीप्लेक्स थिएटर्स हैं और इसके अलावा जितने भी सिंगल प्लेक्स हैं जो अच्छे हैं, अच्छी कंडीशन में हैं। और सौभाग्य से क्या हुआ है कि इस वर्ष पठान के चलने से, गदर टू के चलने से, जवान के चलने से, इन सब पिक्चरों के चलने से बहुत सारे सिंगल स्क्रीन जो बंद होने की कगार पर खड़े हुए थे वो पुनर्जीवित हो गए हैं और ऐसे थिएटर्स को भी रेड पिक्चर बहुत आकर्षित कर रही है और जो एग्जिस्टिंग है उनको तो कर ही रही है। और छोटे शहरों में भी जो मल्टीप्लेक्स जैसे सिनेमे हैं वो सभी आइनॉक्स पीवीआर नहीं है और भी ब्रांड हैं, तो हर जगह लग रही है। ऑल ओवर इंडिया ये फिल्म अभी थिएट्रिकली आ रही है, उसके बाद में ओटीटी पे आएगी, चार छः हफ्ते आठ हफ्ते देखते हैं, जब भी टाइम होएगा तब आ जाएगी उसमें।